साथियों दिवार में जब कील ठोकनी हो तो दिवार से प्रेम दिखाने से काम नहीं चलता तक्या मारने से काम नहीं चलता उस वक्क कील को पकड़के धड़ा धड़ा हतोडी ठोकना पड़ता है यदि शरीर में कोई बड़ी बिमारी ठीक करना हो तो मीठी गोली से काम नहीं चलता उस वक्त लेके सीधा इंजेक्शन लगाना पड़ता है या सर्जरी करनी पड़ती है तब जाके काम चलता है आज मैं तीन कड़वी कड़वी खरी खरी चुबने वाली बाते बोलने जा रह से कभी सला मत करना जिनोंने जीवन में कभी कोई उपलब्दी हासिल ना कियो या तो उनसे सला करो जो बहुत सफल हुएं या तो उनसे सला करो जो कि बहुत असफल हुएं यदि व्यक्ति बहुत सफल भी नहीं हुआ और यदि व्यक्ति बहुत असफल भी नहीं हुआ तो व ने ये गड़बड़े किये, इसलिए में नीचे गिरा हूँ, उसी आदमी से बड़े सपनों की सला लो, जिसकी सला देने की मानसिक वकात हो, यदि व्यक्ति की मानसिक वकात नहीं है, यदि उसकी हैसियत नहीं है, यदि उसकी सोच नहीं है, यदि उसने जीवन में कुछ करने और आपको चिलहर या चवन्नी की तरह प्रयोक करने का प्रयास करता है तो यह मान लेना कि वो आपका शुब जिन तक नहीं है अपने closest blood group में छोड़कर बाहर दुनिया के हर आदमी को यह बता दो कि आपका दिन आप तै करेंगे और दूसरों की मनमर्जी से आपके जीवन के निरना नहीं होंगे क्योंकि यह कहवत है यदि आपने अपने जीवन के निरना खुद नहीं लिए तो कोई और लेगा यदि आपके पास दिन की कोई योजना नहीं है तो आप किसी और की योजना के हिसाब से चलेंगे तो आज मैं यहां आपसे कहना चाहता हूं अपना दि दीजिए कोई मीटिंग जो 10 मिनट में हो सकती हो आधा गंटा चल रही है दस मिनट वाद खड़े हो जाईए और कहिए मेरा इस मीटिंग के लिए समय इतना ही था यदि आप कोई महत्पुन कार कर रहे हैं और कोई ऐसा व्यक्ति आ जाए जिसने आपसे अपांडमेंट नहीं लिए और वो आपके पूरे कार को डिस्टर्ब कर देगा उसको हाथ जोड़के नमस्ते कर दिजे कहना आज मेरा बहुत महत्पुन कार के लिए वक्त मुकरर है मैं आपसे बाद में आके मिलूंगा चाहे आपके आफिस में चाहे आपके निजी जीवन में यदि आपने अप सम्मान करते हैं उनको कोई इमर्जेंसी आ जाए तो ही अपने शेडियूल को डिस्टर्ब करिए अन्य था आपका शेडियूल हिमाले की तरह रहना चीए कि आप ने यदि दिन सोच लिया तो आप सिर्फ अपनी इच्छा के नुसार बिताएंगे तीसरी और सबसे महत्मुन बात निरनाय लीजिए मैंने आज तक मैक्सिमम लोगों को यदि औसत यासफल रहते देखा है तो सिर्फ एक कारण से देखा है वो निरनाय नहीं लेते हैं हमारे छोटे छोटे कोर्स में ज्वाइन होने के लिए वो 15 लोगों से पूछते हैं 15 बार सोचते हैं 15 भोन करते है वो निरनाय नहीं लेते हैं मजे की बात है वो घुमने जाना है तो उसका निरनाय जल्दी ले लेते हैं वो एक कार खरीदना है तो उसका निरनाय जल्दी ले लेते हैं वो लगों को ना बोलने का निरनाय जल्दी नहीं लेते हैं लेकिन एक ट्रेनिंग प्रोग्राम का नि invest नहीं करते वो बाकि सारे निरिणाअ गरबड करते हैं हाली luxuries के निरणाय आराम के निरणाइ जल्दी ले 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 लेते हैं दुन्या में यदի अधिकांश लोग औसत हैं दुन्या में यदि अधिकांश लोग average हैं वो इसलिए नहीं ये क्योंकि उन्होंने गलत is also a decision जदी आप सोचते हैं कि निर्णाय नहीं लेने से कोई चीज ठीक हो जाएगी तो आप गलत सोचते हैं आप क्या कोई स्टाफ ट्रबल पैदा कर रहा है आप उसको निकालने का निर्णाय नहीं ले रहे हैं आपकी ऑफिस छोटी पढ़ रही है आप नहीं ऑफिस का निर्णाय नहीं ले रहे हैं आपके पास अच्छी टीम की कमी है तो भी आप टीम हायर करने का निर्णाय नहीं ले रहे हैं आपको पता है आप किया टेक्नोलोजी नहीं है तो भी आप टेक्नोलोजी का निर्णाय नहीं ले रहे हैं आपको पता है लोग आपके साथ गप करके टाइम पास करते हैं तो भी आप उनको ना बोलने का निर्णाय नहीं ले रहे हैं तो एक्चुली आप एक चीज का निर्ण करने का अधिकार मत दीजिए और थर्ड अच्छा हो या बुरा निरने लगतार लीजिए जो निरने लेगा वही एक दिन बड़ा बनेगा साथियों यदि ये वीडियो आप तक किसी के माध्धम से पहुचाओ आप तुरंत उज्वल पाटनी यूट्यूब चैनल को लाइक कर करिए मैं जीवन के हर पहलू कुछ टच कर रहा हूं लगतार टच कर रहा हूं ताकि मैं भारत को जगा सकूँ और देश को नेक्ष लेवल पर लेजा सकूँ मुझे आपका साथ से ही है यदि इस वीडियो से आपके मन के किसी कोने को मैंने चोट पहुचाई होगी तो मैं मैं वही पर वापिस लेके जाता हूं दिवार में कील ठोगने के लिए हतोड़ी चाहिए और बड़ी बीमारी को ठीक करने के लिए इंजेक्शन चीए दिल दुखा भी है तो समझ लेना पाटनी जी ने जान बुच के इंजेक्शन लगाया है शुक्रिया धन्यवाद थैंक कै झाल बुच के इंजेक्शन